Hey guys, welcome back to chill medicos. तो यार अपन ने सारी की सारी अभी तक physiology एंड biochemistry पूरे lectures कंप्लीट कर दिए हैं, ठीक है। काफ़ी कम टाइम में मैंने आपके लिए हार्ड वर्क करके ना सारे lectures कंप्लीट किए और सारे नोट्स कंप्लीट किए हैं, ठीक है। तो यार अब अपन स्टार्ट करने वाले हैं क्या अपनी histology, ठीक है। तो सोच रहा हूँ यार थोड़ा बहुत histology के बारे में भी आपको पढ़ा देता हूँ, तो anatomy में आपकी थोड़ी बहुत हेल्प हो जाएगी। जनरली क्या होता है यार कि बहुत सारी जगह मैंने देखा है तो histology में जनरली वो slide बता देते हैं और slide में एक दो पॉइंट बता देते हैं, पर मेनली क्या होता है कि एग्जाम टाइम पे अपने को लिख के भी आना होता है, एग्जाम में भी स्लाइड्स आती हैं, ठीक है। पूछ लेंगे यार कि ओवरी की स्लाइड्स बनाई है यहाँ पे, ठीक है, तो उसके बारे में आपको थ्योरी भी लिखनी पड़ेगी, कम से कम एक पेज की थ्योरी और अपने पास एक diagram हो और एक slide हो, ठीक, काफ़ी ज़रूरी है, ठीक है। तो यार अभी तक अपना जो चैनल है यार Chill Medicos, ठीक है, तो उस पर क्या क्या हो गया, सारे physiology के lectures हो गए अपने, biochemistry के lectures भी हो गए, ठीक है, और सारे नोट्स भी आपको मैंने प्रोवाइड कर दिए हैं telegram Channel पे, ठीक है। और अपने जो नोट्स हैं यार उसकी क्या खासियत है कि उसमें अपने सारे फ्लो चार्ट्स हैं, ठीक है। जहाँ पे भी फ्लो चार्ट लगाया वहाँ फ्लो चार्ट लगाया है मैंने, ठीक है, और जहाँ पे अगर थ्योरी में भी फ्लो चार्ट बन सकता था तो वहाँ भी बनाया है, ठीक है। सारे डायग्राम्स लगाए हैं यार अपन ने, उसमें टेबल्स लगाए हैं, ठीक है। इससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी एग्जाम टाइम पे जब आप रिवाइज करोगे ना तो उससे आपका क्विक रिवीजन हो जाएगा, ठीक है। और अभी तक यार अपने lectures 300 प्लस हो गए हैं, ठीक है, 330 lecture हो गए हैं अभी तक physiology प्लस biochemistry के। तो यार आप खुद सोचिए यार कि 330 lecture पढ़ने में आपको कितना टाइम लगेगा, ठीक। तो यार जो अपने कंटेंट है सफिशियंट है, ठीक, काफ़ी lecture है, ठीक है। और आपको अगर नोट्स चाहिए हो तो इसके लिए आपके लिए यार telegram Channel है ही अपना, ठीक है, official Chill Medicos, तो उसको ज्वाइन करिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलती है हमेशा, ठीक है, तो उससे आपकी काफ़ी हेल्प हो जाएगी, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं अपनी क्या histology, नई जर्नी, ठीक है। तो histology में जनरली पहली या जो आज अपन slide पढ़ने वाले हैं यार वो अपन पढ़ेंगे किसकी, histology of stomach की, ठीक है, stomach की slide कैसी होती है। तो यार यहाँ पे नोट्स आपको इतने अच्छे नहीं दे पा रहा हूँ, पर आपको सोचिए कि आपको तो बस आनी चाहिए, ठीक है, राइटिंग समझ आनी चाहिए, आपका काम हो जाए, ठीक है। और क्या चाहिए, नोट्स को थोड़ी खाते हैं, राइटिंग को थोड़ी खाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अपन देखते हैं मेनली क्या, histology of stomach, ठीक है। तो यार देखो stomach के जनरल इंट्रोडक्टरी पॉइंट देख लेते हैं अपन पहले। जो stomach होता है वो क्या जे शेप का होता है, ठीक है। और क्या होता है सेकंड, वो एक हॉलो ऑर्गन होता है, अंदर से क्या हॉलो रहता है, ठीक। मतलब अपन बोल सकते हैं कि stomach के अंदर क्या होगी, ल्यूमेन होगी, ठीक है। Present between the oesophagus and duodenum, ठीक है। जनरली क्या होता है, इसोफेगस होता है, फिर आता है stomach, फिर उसके नीचे होता है duodenum, ठीक है, जो इंटेस्टाइन, इंटेस्टाइन वाला पार्ट होता है, ठीक है। तो इन दोनों के बीच में क्या मिलता है, stomach मिलता है, ठीक है। और इसके बारे में डिटेलिंग में आप इंट्रोडक्शन पढ़ोगे anatomy में, gross anatomy में, ठीक है। तो अब जिसकी histology की बात करते हैं तो जनरली यार जो अपनी पूरी जीआईटी होती है, ठीक है, तो गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट, तो उसमें मेनली चार लेयर मिलती हैं अपने को, ठीक है। जो सबसे अंदर वाली साइड होती है उसको बोलते हैं म्यूकोसा, उसके बाद होती है सब म्यूकोसा, फिर उसके बाद होती है अपनी मस्कुलरिस, उसके बाद होती है अपनी क्या, सीरोसा, ठीक है। फिर से बोलो बेटा, ठीक है, सबसे अंदर कौन सी होगी, म्यूकोसा, ठीक है, सब म्यूकोसा, फिर आती है मस्कुलरिस कोट, फिर आती है सीरोसा। इतना याद हो गया, ठीक है। इसको आपको याद करना ही पड़ेगा क्योंकि जीआईटी की जितनी भी slide होंगी ना उन सारों को सारों में अपने को चार लेयर देखने को मिलती है, ठीक है। तो आप इसको याद कर लो, इनर क्या होगी, म्यूकोसा, ठीक है, उसके बाद क्या आती है, सब म्यूकोसा, फिर आती है मस्कुलर कोट, फिर आती है सीरोसा, ठीक है।
अब बात करते हैं अपन मस्कुलर कोट की, ठीक। मस्कुलर कोट में मेनली अपने को क्या क्या चीज़ देखने को मिल रही है, ठीक है। तो ये सबसे इनर है मस जो अपनी म्यूकोसा है, ठीक है, म्यूकोसा जो मेम्ब्रेन होती है, लेयर होती है, ठीक है, वो सबसे अंदर होती है। उसमें अपने को मेनली तीन चीज़ें देखने को मिलती हैं, ठीक है। ऊपर देखिए सिंपल कॉलमनार एपिथेलियम से क्या ये बनी होती है सबसे ऊपर, ठीक है, सबसे अपन बोल सकते हैं इनर साइड, ठीक है। कौन सी कौन सी सेल से बनी होगी, सिंपल कॉलमनार एपिथेलियल सेल्स, ठीक है। इनकी वजह से क्या बनती है, गैस्ट्रिक पिट, ठीक है। आगे बात करते हैं लेमिना प्रोप्रिया, ठीक है। इसका सेकंड पार्ट देखते हैं अपन म्यूकोसा का, तो सेकंड पार्ट होता है लेमिना प्रोप्रिया, जिसमें कनेक्टिव टिश्यू मिलेंगे, ब्लड वेसल्स मिलेंगे, ठीक है, और पाइलोरिक ग्लैंड्स मिलते हैं, ठीक है। तो इसमें आपको मेनली पाइलोरिक ग्लैंड से याद रखना है, ठीक है। जो पाइलोरिक ग्लैंड्स होते हैं वो कैरेक्टरिस्टिक फीचर होती है किसकी, अपनी stomach की, ठीक। आगे बात करते हैं मस्कुलरिस म्यूकोसा, ठीक है। तो मस्कुलरिस यहाँ पे भी है थर्ड, बट यहाँ पे क्या होती है मस्कुलरिस म्यूकोसा, तो इसको आपको लिखना है पूरा प्रॉपर मस्कुलरिस म्यूकोसा, ठीक है। तो ये क्या होती है जनरली एक स्मूथ मसल्स की लेयर होती है, ठीक है। तो अब यहाँ पे देख लेते हैं म्यूकोसा को, ठीक है, diagram अपन बना के लाए पहले से ही सब व्यवस्था से, ठीक है। अब आप यहाँ पे diagram में देखिए कि ऊपर जो आपको यहाँ पे जो सेल्स दिख रहे हैं ये वाले, ये वाले अपने सेल्स किसके हो गए, सिंपल कॉलमनार एपिथेलियल्स के सेल्स, ठीक है। अब ये सेल्स कुछ ऐसे अरेंज होते हैं, इस वजह से यहाँ पे बन जाते हैं एक डिप्रेशन टाइप, जिसको बोलते हैं अपन गैस्ट्रिक पिट, ठीक है। तो सबसे ऊपर वाली क्या होगी, सिंपल कॉलमनार एपिथेलियल अपनी, ठीक है। अब इसके बाद आपको यहाँ पे ये दिख रहा होगा पोर्शन, ठीक है, ये वाला पोर्शन, तो इसको ही बोलते हैं अपन लेमिना प्रोप्रिया, ठीक है। तो लेमिना प्रोप्रिया के अंदर क्या क्या मिलती है अपने को, पहले पाइलोरिक ग्लैंड्स, जो आपको याद करके रखना है। तो ऐसा गोल गोल आपको दिख रहा है, ठीक है, उसके अंदर सेल्स बने हुए हैं, ठीक है। तो this is called pyloric gland, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पे आपको डॉट डॉट से दिख रहे होंगे ऐसे कुछ, ठीक है। तो वो डॉट डॉट्स क्या अपने कनेक्टिव टिश्यू, ठीक है, कनेक्टिव टिश्यू होगा। और इसके बाद आपको यहाँ पे ये दिख रहे होंगे गोल गोल टाइप की, ठीक है। तो ये अपनी क्या है, ब्लड वेसल्स, ठीक है। तो ब्लड वेसल्स को ऐसे बनाते हैं। तो आपको समझ में आ गया कैसे diagram बनाना है। सबसे ऊपर बनाओगे सिंपल कॉलमनार जो एपिथेलियल सेल्स हैं उनकी लेयर बनाओगे, उसके नीचे आएगा लेमिना प्रोप्रिया। लेमिना प्रोप्रिया में क्या बनाओगे, एक कनेक्टिव टिश्यू, दूसरी क्या ब्लड वेसल्स, और तीसरा पाइलोरिक ग्लैंड, ठीक है। अब उसके बाद अपना जो अपनी थी सबसे इनर मोस्ट लेयर म्यूकोसा, तो उसमें एक और चीज़ क्या आती थी, मस्कुलरिस म्यूकोसा, ठीक है। तो आपकी सिंगल लेयर दिख रही होगी मस्कुलरिस म्यूकोसा की, ठीक है। इतना हो गया। म्यूकोसा के बाद बात करते हैं आगे और, ठीक है। अगर ये सबसे इनर साइड है, ठीक है, तो ये आउटर साइड होगी, तो अपन इनर से आउटर साइड आ रहे हैं, ठीक है। तो उसके बाद सेकंड जो लेयर आती है वो होती है अपनी क्या, सब म्यूकोसा। देखते हैं सब म्यूकोसा में अपने को मेनली क्या देखने को मिलता है। आपको यहाँ पे एक कनेक्टिव टिश्यू देखने को मिल रहा होगा, डॉट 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 डॉट, ठीक है। और इसके बाद एक गोल गोल यहाँ पे क्या है, ब्लड वेसल्स, ठीक है। तो आपको जो सब म्यूकोसा होगा इसमें क्या क्या देखने को मिलेगा, एक तो कनेक्टिव टिश्यू और सेकंड देखने को मिलेगा आपको ब्लड वेसल्स, ठीक है। अब बात करते हैं मस्कुलर एक्सटर्ना बोल सकते हैं अपन उसको, या फिर मस्कुलर कोट, ठीक है, जो थर्ड लेयर है।
तो अब इसमें भी अपने को तीन मिलती हैं मसल, ठीक है। जो सबसे इनर साइड होती है, ठीक है, उस साइड अपने को मिलती है ऑब्लिक मसल, ठीक है, क्या, इनर ऑब्लिक, ठीक है। अगर आगे बात करते हैं जो मिडिल में होती हैं तो वहाँ पे मिलती है अपने को सर्कुलर मसल्स, ठीक है। और जो सबसे आउटर साइड मिलती है ना मसल, जो मस्कुलर कोट है उसका जो सबसे आउटर साइड मसल्स देखने को मिलेंगी वो होती है अपनी लॉन्गिट्यूडनल मसल, ठीक है। अब यहाँ पे आप जनरली देखिए यार, अगर आप मान के चलो कि मैं ऐसे बात कर रहा हूँ कि diagram है, ठीक है, आप इसको ऊपर से देख रहे हो, ठीक है, ऊपर से देख रहे हो, ठीक है। अगर मैं बात करूँ तो ये पूरा का पूरा ऐसा गोल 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 अंदर ल्यूमेन बन जाएगा और पूरा ये अपना stomach की कवरिंग हो जाएगी, ठीक है, इतना समझ आ गया। तो ऑब्लिक में तो आपकी तिरछी तिरछी दिख ही रही है, ठीक है, ऐसी फिर ऐसी, ठीक है, तो ऑब्लिक टाइप में। अब बात करते हैं कौन सी जो मिडिल अपनी सर्कुलर है, ठीक है। तो सर्कुलर में जनरली क्या होगा, अगर इस पूरे diagram को अपन ऐसे कनेक्ट कर दें ऐसा बना के, तो क्या हो जाएगा, ये पूरा का पूरा राउंड शेप हो जाएगा। तो अभी मसल्स दिख रही हैं आपको पूरी पूरी ऐसे ऐसे राउंड शेप बना दी, तो इससे आप समझ सकते हो जो मिडिल है वो अपनी सर्कुलर मसल्स होती हैं, ठीक है। अब जो लॉन्गिट्यूडनल मसल है तो जनरली क्या होगा, ऐसे मान के चलो कि ये वाली सरफेस अपनी क्या है पूरी की पूरी जीआईटी की, ठीक है, stomach है अपना ये, ठीक है। अब क्या होगा, अगर मैं यहाँ पे अगर बात करता हूँ, ठीक है, कि मुझे अगर लॉन्गिट्यूडनल मसल बतानी है तो कुछ लॉन्गिट्यूडनल मसल ऐसी होंगी, ऐसे बोल सकते हैं अपन, ठीक है, ऐसी आएंगी सीधी, ठीक है, लंबाई में। तो क्या होगा, अगर जब आप यहाँ से इसको देखोगे तो आपको यहाँ से ये वाला टिप सर्कुलर दिखेगा, तो ये कौन सी मसल हो जाएंगी, लॉन्गिट्यूडनल मसल, ठीक है। अगर मैं बात करूँ कौन सी मसल की, अपनी सर्कुलर की, तो इस पोर्शन से आपको देखना है, तो आपको कुछ इस प्रकार से सर्कुलर कवर करेंगे तो कुछ इस टाइप से दिखेगा उनका इंटरफेस, ठीक है, ऐसा, ठीक है। आगे से एक मसल ये, एक मसल हो गई, एक मसल फाइबर ये होगा, ऐसे, ठीक है। तो ये मिडल वाली की आपको सर्कुलर होंगी और जो आपको यहाँ सर्कुलर दिख रही गोल गोल टाइप की, ठीक है, और लॉन्गिट्यूडनल लंबी नहीं, ठीक है, एलोंगेटेड नहीं, यहाँ पे सर्कुलर, तो वो कौन सी हो जाएंगी अपनी, अपन बोल सकते हैं लॉन्गिट्यूडनल, जो कि सबसे आउट में मिल रही है, ठीक है। तो यहाँ पे अपनी क्या तीन लेयर कंप्लीट हो गई। चौथी लेयर की बात करते हैं सीरोसा की, ठीक है। जो सीरोसा होती है वो किससे बनी होती है, सिंपल स्क्वेमस एपिथेलियल सेल से। किससे, सिंपल स्क्वेमस। ऊपर कौन से थे, सिंपल कॉलमनार, ठीक है, जो कि अपने किसमें मिल रहे थे, म्यूकोसा में, ठीक है। तो यहाँ पे चार लेयर आपको याद करनी है और आपको ये diagram याद करना है, ठीक है, इतना समझ आता है। आगे थोड़ी और थ्योरी बता देता हूँ आपको। सब म्यूकोसा में अपने क्या देखने को मिलता था, connective tissue plus blood vessels, ठीक। और जो म्यूकोसा कोट थी या म्यूकोसा एक्सटर्ना होती है अपनी थर्ड लेयर, उसमें क्या मिलता है, इनर ऑब्लिक मसल, ठीक है, मिडल मिलती है अपने को सर्कुलर, ठीक है, और आउटर मिलती है लॉन्गिट्यूडनल मसल, ठीक है। और जो सीरोसा होती है, ठीक है, वो बनी होती है सिंपल स्क्वेमस एपिथेलियल सेल्स से। इतना समझ आ गया। अब आपको एक और कंसेप्ट से बताता हूँ यार कि जो ऑर्गन की अपन histology पढ़ रहे हैं, अगर उस ऑर्गन को अगर जो पेरिटोनियम होती है, ठीक है, अगर पेरिटोनियम कवर करके रखे है तो वो आउटर लेयर जो होती है फोर्थ, उसको बोलते हैं अपन सीरोसा, ठीक है। अगर अपना जो पेरिटोनियम होता है, अगर वो उस ऑर्गन को कवर नहीं करे है बाहर साइड से, ठीक, कवरिंग नहीं है, कुछ भी रिलेशन नहीं है उसका पेरिटोनियम के साथ, तो जीआईटी में उस आउटर लेयर को अपन बोलते हैं एडवेंटिशिया, ठीक है। ये चीज़ आपको याद कर लेनी है, ठीक है। अब मैं आपको जनरली बता देता हूँ, आपको ये diagram बनाना है, याद हो गया होगा, मैंने आपको अच्छे से समझा दिया। आगे बात करते हैं अपन इसकी slide की। तो slide आपको कुछ ऐसे दिखेगी, ये देखिए, ठीक है। जो इनर साइड आपको ऐसी म्यूकोसा दिखने वाली है, ठीक है, पेन चेंज कर लेते हैं। इनर साइड आपको म्यूकोसा की दिखेगी, ठीक है। फिर आपको इतना ये सब म्यूकोसा दिख रहा होगा, ठीक है। इसमें ब्लड वेसल्स दिख रही हैं, ये कनेक्टिव टिश्यू के फाइबर्स हैं, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं मस्कुलरिस की, ठीक है। तो मस्कुलरिस एक्सटर्ना है, इसमें आपको मसल्स काफ़ी डेंस दिख रही होंगी, ठीक है। जो ज़्यादा डेंस दिख रही है वो अपनी क्या है, इनर ऑब्लिक, ठीक है। मिडिल में अपनी सर्कुलर मसल आ गई कुछ ऐसे ऐसे, ठीक है। और जो अपनी आउटर मसल्स हैं लॉन्गिट्यूडनल, तो उसमें आपको सिर्फ डॉट डॉट से दिख रहे होंगे ऐसे गोल गोल से, ठीक है। और जो सबसे बाहर है यार ये वाला पॉइंट, ठीक है, तो ये अपनी क्या होगी, सीरोसा, ठीक है। इतना समझ आ गया, ये सारी की सारी अपनी histology खत्म हो गई stomach की, ठीक है। तो आपको अगर slide दिखती है तो आपको अगर ऐसी slide दिखेगी, ठीक है, तो आप पहचान जाना कि सर ये stomach की slide है, ठीक है। तो आपके प्रैक्टिकल में भी काम आएगी, ठीक है, और इसकी जो थियरी है वो आपके एग्जाम में काम आएगी, ठीक है। बाकी अच्छे से पढ़ाई करो, मेहनत करो। Thank you for watching and keep learning.